आप सभी लोगों को मालूम होगा कि mppsc 2020 के सीजन से आपका पाठ्यक्रम या फिर syllabus आपका ही ये चेंज हो चुका है। पहले आप लोग देखते थे कि 3 एक्ट हुआ करते थे, इनसे काफ़ी बड़ी संख्या में आपके क्वेश्चंस भी पूछे जाते थे। 1955 का हो या फिर 1989 वाला हो या 1993 वाला एक्ट हो, इन सभी एक्ट को हटा दिया गया है। अब आपका नया पाठ्यक्रम आ चुका है 2020 के सीजन से, आप समझ रहे हैं। तो इसलिए अब आपके जो भी क्वेश्चंस पेपर आएंगे वो नए आपके syllabus पर आधारित होंगे, ठीक है। तो इसके बारे में हम लोग एक विस्तार से बात कर लेते हैं, जो भी आपका नया पाठ्यक्रम है। इसके लिए याद रखिए, हम लोग पूरी आपकी एक तरह से पूरा कवरेज कर लेंगे नया syllabus, ठीक है। प्रारंभिक परीक्षा का जो भी नया पाठ्यक्रम है उसे कंप्लीट हम लोग कवर करेंगे। तो इसमें एक बात याद रखनी है आपको कि इन सभी की PDF आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी और इन सब की आपकी वीडियो क्लासेस आपकी जो नई प्लेलिस्ट सूची होगी MPPSC new syllabus study material के नाम से इसमें पड़ी रहेंगी, ठीक है। हम लोग एक लाइन बाय लाइन एक तरह से आपका syllabus कवर करेंगे, कोई भी आपका कहीं भी एक भी शब्द नहीं छूटेगा, ठीक है। आप सभी को मालूम होगा कि आपकी जो भी mppsc होती है ये 3 चरणों में होती है, यानी कि 3 स्टेज होते हैं इसके। पहली आप देखते हैं कि प्रारंभिक परीक्षा होती है, समझ रहे हैं आप लोग। इसमें आपके वस्तुनिष्ठ प्रश्न होते हैं, यानी कि आप कह सकते हैं ऑब्जेक्टिव टाइप के, और OMR sheet में आप लोग गोले भरते होंगे, समझ रहे हैं आप लोग। दूसरी होती है आपकी मुख्य परीक्षा। जब आप लोग प्रारंभिक परीक्षा में पास हो जाते हैं तो मुख्य परीक्षा में पहुंचते हैं, वहां आपको क्वेश्चंस दिए रहते हैं, उनके आंसर लिखने होते हैं आपको। और लास्ट स्टेज होता है आपका साक्षात्कार, जिसे आप लोग इंटरव्यू कह देते हैं। यहाँ इसके बाद आप लोग का उद्धार हो जाता है एक तरह से, ठीक है। अब बात करते हैं हम लोग प्रारंभिक परीक्षा के बारे में, समझ रहे हैं आप लोग। तो ये सभी आपको मालूम होगा कि ये बहुविकल्पीय प्रश्न होते हैं, जिसमें आप देखते हैं कि एक आंसर एक क्वेश्चंस में एक लाइन में होता है। जैसे मान लीजिए पूछ ले क्वेश्चंस इस तरह का कि मध्य प्रदेश की स्थापना कब हुई, फिर आपको नीचे ऑप्शन दे देगा 1 नवंबर 1956, 1 नवंबर सन 2000, 1 नवंबर 1975, 1 नवंबर 1986, इनमें से एक आंसर आपको चुनना होगा। इस तरह के क्वेश्चंस दिए रहेंगे, ठीक है। और आप सभी को मालूम होगा कि इसमें 2 प्रश्न पत्र होते हैं प्रारंभिक परीक्षा में, और प्रथम प्रश्न पत्र होता है आपका सामान्य अध्ययन का। ये इसमें 100 क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे, 2 घंटे का समय मिलेगा आपको और 200 नंबर का रहेगा, यानी कि एक क्वेश्चन आपका 2 नंबर का रहेगा। कितना? 2 अंक का रहेगा। समझ रहे हैं आप लोग। दूसरा पेपर होगा आपका CSET, जैसे आप लोग सामान्य तौर पर सामान्य अभिरुचि परीक्षण कह देते हैं। इसके लिए भी आपको 2 घंटे का समय मिलेगा और इसमें भी आप देख रहे हैं कि 200 नंबर का होगा, यानी कि एक क्वेश्चन 2 नंबर का होगा, ठीक है। और याद रखिए एक ही दिन में दोनों पेपर हो जाते हैं, 2 शिफ्ट में एक तरह से, ठीक है। और याद रखना चाहिए आपको कि जो राज्य सेवा प्रारंभिक परीक्षा है, यानी कि राज्य सेवा है, उसमें आपको फर्स्ट पेपर पर आपकी मेरिट बनती है और सेकंड पेपर केवल क्वालिफाइंग होने पड़ता है, यानी कि इसमें आपको केवल क्वालिफाई करना पड़ता है। लेकिन जो वन सेवा रहती है उसमें दोनों पेपर के अंक को मिलाकर मेरिट लिस्ट बनती है। इस बात को भी आप लोग ध्यान रखिए, ठीक है। और इसमें याद रखिए आप लोग ये दोनों भाषाओं में होते हैं पेपर, हिंदी में रहते हैं और अंग्रेजी में, ठीक है। ये भी आपको मालूम होगा। ये तो एक तरह से आपकी सामान्य जानकारी है, ये तो आपको मालूम भी होना चाहिए। और एक बात और यहाँ जानकारी दे दूँ कि याद रखिए कभी भी कोई भी किसी भी एग्जाम के बारे में आपको जानना है, उसके नोटिफिकेशन के बारे में जानना है या उसके और भी उसके बारे में जो भी जानना है तो मेन साइट पर जाया करिए। जैसे MPPSC के बारे में जानना है तो MPPSC की मेन साइट पर जाया करिएगा, सब कुछ जानकारी वहाँ मिल जाएगी और सही जानकारी आपको मिलेगी। जैसे UPPCS के बारे में जानना है तो UPPCS की मेन साइट पर जाइए, कोई भी पेपर हो आपका, UPSC का हो तो UPSC की मेन साइट पर जाइए, ठीक है। ये बात भी याद रखिए। बात आती है आपकी syllabus की कि नया पाठ्यक्रम आप आखिर आपका प्रारंभिक परीक्षा का है क्या, तो इस पर आपका हम लोग एक तरह से बहुत अच्छे से जानकारी जान लेते हैं। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे कि आपका मध्य प्रदेश के बारे में एक सामान्य जानकारी दे देंगे, ठीक है। पहली क्लास आपकी इसी पर हम लोग लेंगे कि मध्य प्रदेश के बारे में आप भी जानते हैं कि उत्तर प्रदेश का अगर कोई एग्जाम हो रहा है या बिहार का कोई एग्जाम हो रहा है, मध्य प्रदेश का कोई एग्जाम हो रहा है, तो एक सामान्य जानकारी तो आपको वहाँ के बारे में होना चाहिए। क्वेश्चंस भी वहाँ से पूछ लेता है और आप समझिए इंटरव्यू में भी क्वेश्चंस पूछे जाएंगे वहाँ से, ठीक है। तो उसके बारे में एक क्लास ले लेंगे हम लोग। फिर आगे हम लोग क्या करेंगे, मध्य प्रदेश का इतिहास जानेंगे, संस्कृति जानेंगे और साहित्य जानेंगे। इसमें भी हम लोग अंदर घुसेंगे, इसमें भी हम लोग एक लाइन बाय लाइन कवर करने की कोशिश करेंगे पूरी। और इन सब की PDF बार बार बोल रहा हूँ, टेलीग्राम पर डाल देंगे। इनकी क्लासें जो वीडियो क्लास होंगी, वीडियो लेक्चर होंगे, वो आपके MPPSC new syllabus study material के नाम से क्रम से डले रहेंगे, आपको परेशान नहीं होना होगा। और याद रखिए, वैसे आपके भूगोल हो, भारत का भूगोल हो या विश्व का भूगोल हो या आपका विश्व का इतिहास हो, भारत का इतिहास हो, इन पर हम लोगों ने विस्तार से बात की हुई है। तो एक बार आप लोग प्लेलिस्ट सूची जरूर चेक कर लीजिए। इतना मटेरियल आपको दे चुका हूं कि मुझे नहीं लगता है कि इससे बाहर कोई क्वेश्चंस जाएगा, तो वहाँ एक जाकर आप लोग एक बार चेक जरूर कर लें।
ठीक है, तो मध्य प्रदेश के इतिहास में हम लोग क्या क्या बात करेंगे? मध्य प्रदेश के इतिहास की महत्वपूर्ण घटनाएं, प्रमुख राजवंश। कोशिश करूंगा कि एक ही लेक्चर में आपकी ये सभी एक पूरी लाइन कवर हो जाए। इसमें हम मध्य प्रदेश की इतिहास की घटनाएं भी जान लेंगे और जो भी राजवंश रहे हैं उनके बारे में भी जान लेंगे। दूसरी क्लास में कोशिश करेंगे कि स्वतंत्रता आंदोलन में मध्य प्रदेश का योगदान क्या रहा है उस पर बात करेंगे हम लोग। ठीक है, फिर आगे की क्लास में हम लोग बात करेंगे मध्य प्रदेश की प्रमुख कलाएं और स्थापत्य कला के बारे में जान लेंगे। फिर हम लोग बात करेंगे मध्य प्रदेश की प्रमुख जनजातियाँ, बोलियाँ, इनसे भी आपके क्वेश्चंस काफ़ी आते रहते हैं, तो इस पर भी हम लोग बात कर लेंगे। मध्य प्रदेश के प्रमुख त्यौहार कौन से हैं, लोक संगीत कौन है, लोक कलाएं क्या है, लोक साहित्य क्या है, इस पर हम लोग विस्तार से बात करेंगे। ठीक है, मध्य प्रदेश के प्रमुख साहित्यकारों के उनकी कृतियां कौन सी हैं उन पर भी हम लोग बात करेंगे। मध्य प्रदेश के प्रमुख धार्मिक एवं पर्यटन स्थल कौन कौन से हैं उन पर भी बात करेंगे। मध्य प्रदेश के प्रमुख जनजातीय व्यक्तित्व उनके बारे में भी बात करेंगे। यहाँ आपका ये टॉपिक पूरा कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, आगे हम लोग बात करेंगे जैसे भारत का इतिहास, मुझे नहीं लगता है कि अब हम मुझे पढ़ाने की ज़रूरत है। प्लेलिस्ट सूची में जाइए आप लोग, काफ़ी मटेरियल आपके भारत के इतिहास के बारे में मिल जाएगा। ठीक है, तो इसमें प्राचीन एवं मध्यकालीन भारत के इतिहास की प्रमुख विशेषताएं, घटनाएं, उनकी प्रशासनिक, सामाजिक, आर्थिक व्यवस्थाएं, 19वीं 20वीं शताब्दी में सामाजिक धार्मिक सुधार आंदोलन, इस पर भी बात की हुई है। स्वतंत्रता संघर्ष एवं भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, इस पर भी बात की हुई है। स्वतंत्रता के पश्चात भारत का एकीकरण पुनर्गठन, इस पर अभी हम लोगों ने विस्तार से बात की हुई है। लेकिन अभी बता रहा हूँ, पहले हम लोग मध्य प्रदेश स्पेशल को कवर करेंगे क्योंकि इनके बारे में हम लोग विस्तार से बात कर चुके हैं। अगर फिर आप लोग कहेंगे कि कवर करवा दीजिए तो इसे हम लोग बाद में कवर जरूर कर लेंगे, ठीक है, क्रम से, तो इसमें परेशान आपको नहीं होना है। पहले हम लोग एमपी स्पेशल को पढ़ लेंगे क्योंकि आप सभी को मालूम है कि एमपी स्पेशल से क्वेश्चंस का वेटेज काफ़ी ज़्यादा रहता है, उनकी संख्या ज़्यादा रहती है, और इसे तो आप लोगों ने पहले भी पढ़ लिया होगा अगर आप जुड़े रहे हैं। ठीक है, अब हम लोग बात करेंगे मध्य प्रदेश का भूगोल, इसे हम लोग विस्तार से बात करेंगे। ठीक है, मध्य प्रदेश के वन देखेंगे, वनोपज देखेंगे, वन्यजीव देखेंगे, नदियाँ, पर्वत, पर्वत श्रृंखलाओं। ठीक है, मध्य प्रदेश की जलवायु के बारे में भी जानेंगे, मध्य प्रदेश के प्राकृतिक एवं खनिज संसाधन के बारे में जानेंगे, मध्य प्रदेश में परिवहन के बारे में जानेंगे, मध्य प्रदेश की प्रमुख सिंचाई विद्युत परियोजनाओं जानेंगे, मध्य प्रदेश में कृषि, पशुपालन, कृषि आधारित उद्योग, इनके बारे में भी हम लोग विस्तार से बात करेंगे। और याद रखिए, अगर आपको कहीं प्रॉब्लम हो रही है तो आप लोग बताइए, उसकी भी आपकी जो भी समस्या होगी उनका भी समाधान करने की पूरी कोशिश की जाएगी। ठीक है, तो इन सभी को याद रखिए।
फिर भारत का भूगोल है, तो इस पर भी हम लोगों ने विस्तार से क्लासें ली हुई हैं, तो वहाँ से आप लोग पढ़ लीजिए। और अगर आप लोग कहेंगे कि इन्हें भी कवर करवाना है, आप लोग जैसा भी कहेंगे इन्हें भी कवर करवा देंगे दोबारा भी, ठीक है, अगर आप कहेंगे आप लोग सभी, ठीक है। लेकिन पहले हम लोग मध्य प्रदेश स्पेशल को पूरा कवर करेंगे, उसके बाद हम लोग कहीं और जाएंगे, ठीक है। इसमें आप लोगों को भौतिक भूगोल हो गया, भौतिक विशेषताएं, प्राकृतिक प्रदेश, प्राकृतिक संसाधन, वन, खनिज संपदा, जल, कृषि, वन्यजीव, राष्ट्रीय उद्यान, अभ्यारण्य, सफारी, इनके बारे में पढ़ना होगा। सामाजिक भूगोल, जनसंख्या संबंधित जनांकिकी है, जिसे आप लोग जनसंख्या जनगणना भी कह देते हैं, जनसंख्या वृद्धि, आयु, लिंगानुपात, साक्षरता, आर्थिक गतिविधियाँ, इनसे आपके क्वेश्चंस 2-4 क्वेश्चंस आते रहते हैं। तो आप सभी को याद रखना चाहिए कि 2021 की जनगणना के आंकड़े नहीं आ जाते हैं, तब तक आपके 2011 की जनगणना के आंकड़े महत्वपूर्ण रहते हैं, उन्हें आप लोग विस्तार से पढ़ लीजिए और याद रखा करिए। आर्थिक भूगोल के बारे में, इसमें आपको प्राकृतिक एवं मानवीय संसाधन, उद्योग, यातायात के साधन के बारे में जानना होगा। विश्व के महाद्वीप, देश, महासागर, नदियां, पर्वत, इस पर भी हम लोगों ने विस्तार से बात की हुई है, ठीक है। विश्व के प्राकृतिक संसाधनों के बारे में पढ़ना होगा। परंपरागत और गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोत के बारे में पढ़ना है, ठीक है। तो इसके बारे में भी आप लोग पढ़ लेंगे। अब मैं सबसे पहले क्या करूंगा, फिर से राज्य की संवैधानिक व्यवस्थाओं के बारे में हम लोग बात करेंगे। इसमें मध्य प्रदेश की संवैधानिक व्यवस्था, राज्यपाल हो गया, मंत्रिमंडल हो गया, विधानसभा हो गया, उच्च न्यायालय होगा, इस पर हम लोग विस्तार से बात करेंगे, ठीक है। मध्य प्रदेश में त्रिस्तरीय पंचायती राज, नगरीय प्रशासन व्यवस्था के बारे में बात करेंगे। राज्य की अर्थव्यवस्था के बारे में बात करेंगे। इसमें हम लोग जनांकीय और जनगणना के बारे में बात करेंगे। मध्य प्रदेश की आर्थिक विकास के बारे में, मध्य प्रदेश के प्रमुख उद्योग के बारे में, मध्य प्रदेश की जातियां, अनुसूचित जातियां और जनजातियां तथा राज्य की प्रमुख कल्याणकारी योजनाओं के बारे में विस्तार से बात करेंगे, ठीक है। और फिर आपका आ जाता है भारत का संविधान, शासन प्रणाली और अर्थव्यवस्था के बारे में। इस पर कंप्लीट क्लासें आपकी करवा दी गई हैं, आप लोग वहां से पढ़ लीजिए, ठीक है। भारत शासन अधिनियम 1919, 1935 ये महत्वपूर्ण हो जाता है। संविधान सभा के बारे में, संघीय कार्यपालिका, राष्ट्रपति और संसद के बारे में पढ़ना होगा। नागरिकों के मौलिक अधिकार, कर्तव्य एवं राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत, संवैधानिक संशोधन, सर्वोच्च न्यायालय एवं न्यायिक व्यवस्था और भारतीय अर्थव्यवस्था, औद्योगिक विकास और विदेशी व्यापार, आयात निर्यात, इनके बारे में पढ़ना होगा। वित्तीय संस्थाएं, रिजर्व बैंक, राष्ट्रीयकृत बैंक, सेबी, NSE, गैर बैंकिंग वित्तीय संस्थाएं, इनके बारे में आपको पढ़ना होगा, ठीक है। फिर आपको विज्ञान एवं पर्यावरण के बारे में पढ़ना होगा।
इसमें आपको विज्ञान के मौलिक सिद्धांत हो गए, भारत के प्रमुख वैज्ञानिक संस्थान, उनकी उपलब्धियां, उपग्रह एवं अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी, पर्यावरण एवं जैव विविधता के बारे में पढ़ना होगा, पारिस्थितिकी तंत्र के बारे में पढ़ना होगा, पोषण आहार पोषक तत्व के बारे में पढ़ना होगा, मानव शरीर संरचना के बारे में पढ़ना होगा, कृषि उत्पाद तकनीक के बारे में, खाद्य प्रसंस्करण के बारे में, स्वास्थ्य नीति एवं स्वास्थ्य कार्यक्रम के बारे में, प्रदूषण प्राकृतिक आपदाएं प्रबंधन के बारे में पढ़ना होगा आपको। ठीक है, विज्ञान में आपको विज्ञान पर्यावरण में ये सभी आप लोगों को देखना होगा। ठीक है, और इसके बाद आप लोग याद रखिए अंतर्राष्ट्रीय एवं राष्ट्रीय समसामयिक घटनाएं। इसमें आप लोग जानते हैं कि ये है आपका करंट अफेयर्स। तो आप सभी याद रखिए कि एक होते हैं स्थायी आंकड़े। स्थायी आंकड़े कहने का मतलब है कि आप समझिए कि मध्य प्रदेश के बारे में स्थायी आंकड़े कौन होंगे, कि मध्य प्रदेश का इतिहास हो गया। अभी इतिहास बदलने वाला नहीं है कि मध्य प्रदेश की स्थापना ऐसा हो कि मध्य प्रदेश की स्थापना सन 2020 में 21 में होने लगी, ऐसा तो नहीं है। 1 नवंबर 1956 में हुई थी, मतलब हुई थी, ये कभी नहीं बदलने वाला है। तो आप लोग स्थायी आंकड़े, आपके पास स्मार्ट गिरी यही होती है, समझ रहे हैं आप लोग कि स्थायी आंकड़े एक बार याद रख लीजिए और करंट से आप लोग जुड़े रहिए। वैसे भी आप लोग एक न्यूज़पेपर फॉलो करते ही होंगे, और नहीं करते हैं तो आप लोगों के बाज़ार में आराम से मिल जाती है कोई भी करंट की बुक, और समय आने पर एक तरह से न्यूज जब भी पेपर पास आने पर हम भी कवर करवा देंगे आपका। ठीक है, करंट अफेयर्स। तो इसमें आप लोगों को परेशान होने की ज़्यादा कोई बात नहीं है। ठीक है, और एक बार एक काम और करना है आपको, एक तरह से प्लेलिस्ट सूची जाकर जरूर देख लीजिए। एक आप क्विज रिवीजन के नाम से, जब पेपर के पास आपका 7 दिन का टाइम बचा हो तब आप लोग क्विक रिवीजन के नाम से जो भी आपकी प्लेलिस्ट सूची है उसमें जरूर आप लोग देखा करिएगा। ठीक है, और दूसरा एक किरण सामान्य ज्ञान बुक्स को कवर किया गया था, उसे अगर आप लोगों ने पढ़ लिया तो प्रारंभिक परीक्षा में एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा। ठीक है, अब हम लोग आगे बढ़ेंगे और साइंस टेक में क्या क्या पढ़ेंगे, सूचना और संचार प्रौद्योगिकी के बारे में, इलेक्ट्रॉनिकी सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी के बारे में आपको पढ़ना होगा, रोबोटिक्स, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और cyber security, e governance, internet तथा सोशल नेटवर्किंग साइट के बारे में पढ़ना होगा, ई कॉमर्स के बारे में। ठीक है, आगे आपको राष्ट्रीय एवं प्रादेशिक संवैधानिक सांविधिक संस्थाओं के बारे में पढ़ना होगा। इसमें एक बात और याद रखिए, एक आपकी प्लेलिस्ट सूची बनी हुई है महत्वपूर्ण संगठनों के नाम से, इन सभी संगठनों को वहाँ कवर करवाया गया है, लेकिन फिर भी हम लोग कवर करने की पूरी कोशिश करेंगे इन्हें। ठीक है, इसमें आपका भारत का निर्वाचन आयोग हो गया, राज्य निर्वाचन आयोग, संघ लोक सेवा आयोग, मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक, नीति आयोग, मानव अधिकार आयोग, महिला आयोग, बाल संरक्षण आयोग, अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति आयोग, पिछड़ा वर्ग आयोग, सूचना आयोग, सतर्कता आयोग, राष्ट्रीय हरित अधिकरण, खाद्य संरक्षण आयोग, इन सब के बारे में पढ़ना होगा। और याद रखिए एक तरह से यही जुड़ा हुआ है, नया जो पाठ्यक्रम में एक तरह से syllabus में कोई टॉपिक जुड़ा हुआ है तो ये भी यही जुड़ा हुआ है। साफ साफ उन्होंने बोल दिया कि संस्थाओं से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, ठीक है। तो इस पर हम लोग विस्तार से बात कर लेंगे, ठीक है। और ये है आपका CSAT, तो इसके लिए आप लोग कोई भी बुक्स खरीद लीजिए और ये आराम से अगर आप लोग अच्छे से पढ़ते हैं तो इसे आप लोग क्वालिफाई कर लेते हैं। तो हम लोगों को क्या क्या बात करनी है, हम लोगों को सबसे पहले जो हम लोग प्लेलिस्ट सूची बनाए हुए हैं उसमें पहली क्लास आपकी इसी से संबंधित होगी, मध्य प्रदेश का इतिहास, संस्कृति, साहित्य, इन सबको हम लोग पहले कवर करेंगे, ठीक है। फिर उसके बाद हम लोग जाएंगे कहाँ, भूगोल में, मध्य प्रदेश का भूगोल पूरा क्रम से कवर करेंगे, ठीक है। उसके बाद हम लोग बात करेंगे राज्य की संवैधानिक व्यवस्था के बारे में, ठीक है, और राज्य की अर्थव्यवस्था के बारे में, ठीक है। उसके बाद आप समझिए कि उसके बाद हम लोगों को बात करनी है आपकी राष्ट्रीय एवं प्रादेशिक संवैधानिक सांविधिक संस्थाओं के बारे में, ठीक। उसके बाद अगर आपको लगता है कि आप लोग कवर नहीं कर पा रहे हैं, आप लोग जो हम लोग हमने पहले भी पढ़ा चुके हैं उससे कवर नहीं हो रहा है, तो आप लोग बताइएगा, आपका इतिहास भी, भारत का इतिहास भी कवर करवा देंगे, आपका भारत का भूगोल भी कवर करवा देंगे, विश्व का भूगोल भी कवर करवा देंगे, और आपकी भारत का संविधान भी कवर करवा देंगे, आपका विज्ञान एवं पर्यावरण भी कवर करवा देंगे, और आपका सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी भी कवर करवा देंगे, ठीक है। और मध्य प्रदेश का ऐसा नहीं है कि केवल MPPSC के लिए ही आपकी जो MP special पढ़ाया जा रहा है वो केवल MPPSC के लिए ही महत्वपूर्ण रहेगा। मध्य प्रदेश का कोई भी एग्जाम होता है उन सब के लिए वो सभी क्लासें आप लोग आराम से देख सकते हैं, ठीक है। ये आपको बात याद रखनी होगी। और मुझे लगता है कि इतना काफ़ी रहेगा आप लोगों के लिए मटेरियल। और एक बार आप लोग टेलीग्राम से जाकर देख लीजिए, इन सब की PDF आपकी ऑलरेडी डली हुई है वहाँ, ठीक है। और याद रखा करिएगा, कभी भी आप लोग किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं तो आपके पास सबसे पहले syllabus उसका होना चाहिए, उसके बाद आप उसके क्वेश्चंस पेपर होना चाहिए पुराने, कम से कम पुराने 5 से 6 साल के, उन्हें आप लोग देखा करिएगा किस तरह से क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, ठीक है, किस तरह के क्वेश्चंस बन रहे हैं। और एक बात और बताऊं आप लोगों को, विश्व का भूगोल, इसके लिए आप लोगों को याद रखना है कि मानचित्र का सहारा लेकर आप लोगों को पढ़ना है आपके जो भी विश्व का भूगोल है, ठीक है। तो काफ़ी आपको याद भी बना रहेगा एक तरह से। इसे हम लोगों ने भी आपका कवर किया हुआ था, आप लोगों को अगर याद होगा तो मानचित्र के नाम से, मैप्स के नाम से एक प्लेलिस्ट सूची है, उसमें आपका पूरा कवर करवाया गया है, महाद्वीप हो, महासागर हो, कोई भी हो आपके पृथ्वी की परिचय, पृथ्वी के सामान्य, फिर उत्तरी अमेरिका हो, पर्वत श्रेणियाँ हो, पर एक तरह से नदियाँ हो, समझ रहे हैं आप, सब कुछ आपका कवर करवाया, झीलें हों, इन सब की बात की हुई है। तो आपको ज़्यादा परेशान नहीं होना है, वहाँ जाकर आप लोग देख सकते हैं आराम से। और भी आपकी जो भी शिकायत हो, जो भी समस्या हो, आप लोग बताइएगा, उसे भी कवर करने की और उनका भी समाधान करने की कोशिश की जाएगी। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग शुरू आपके यहीं से करेंगे। ठीक है, मध्य प्रदेश का इतिहास, संस्कृति, साहित्य। पहली क्लास आपकी पहली लाइन की ही होगी एक तरह से। चलिए तो मिलते हैं हम लोग इसी क्लास में।